तो गाइस अगर आपको ये वाली प्रॉब्लम आ रही है अपने Zarchiver के अंदर, जब आप जो है आपका कुछ भी मतलब काम कर रहे हो, ठीक है, कोई फाइल को एक्सट्रैक्ट वगैरह कर रहे हो, तो क्या लिखा आता है ऑपरेशन कंप्लीटेड विथ एरर, मतलब आपका ऑपरेशन कंप्लीट हो जाता है, जो भी चीज़ आप कर रहे हो कंप्लीट हो जाती है, बट एरर शो करता है। तो वो एरर क्यों है वो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो बेसिकली ये जो प्रॉब्लम है अभी के टाइम पबजी लाइट मोबाइल के अंदर या फिर गेमिंग के अंदर आ रही है, ठीक है। बट अगर आपको फ्यूचर में भी अलग-अलग सिचुएशन में अगर ये प्रॉब्लम आती है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करोगे, ठीक है। ऑपरेशन कंप्लीटेड विद एरर, तो मतलब इसका ये है कि आपका कंप्लीट हो जा रहा है, मतलब Zarchiver आपकी जो भी चीज़ें प्रोसेसिंग है उसे कंप्लीट तो कर देता है, बट प्रॉब्लम क्या आती है कि आपका जो फाइल है आप जिसे एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, जो आपकी जिप फाइल है, फॉर एग्जांपल यहाँ पर जो लिखे आ रही है उस फाइल के अंदर कोई गड़बड़ है, कोई प्रॉब्लम है, इस वजह से वो सही से काम नहीं कर पा रही या फिर सही से जो है वर्क नहीं कर रही, ठीक है। इस सिचुएशन में आप क्या चीज़ें कर सकते हो, सबसे पहले तो जो फाइल आपके पास है, जो फाइल आप यूज़ कर रहे हैं, मतलब जिसका आपको एक्सट्रैक्ट वगैरह करना है, वो चेक कर लीजिए सही तरीके से है, सही फाइल होनी चाहिए, ठीक है। मान लीजिए आपने कोई फाइल कहीं से डाउनलोड की है तो वो सही तरीके से होनी चाहिए, करप्ट नहीं होनी चाहिए, या फिर उसमें सारा डेटा मौजूद होना चाहिए। अगर आपने कहीं से डाउनलोड की तो उसका एक और वर्जन आप जो है डाउनलोड करके ट्राई कीजिएगा, ठीक है। कभी-कभी ये वाली सिचुएशन आती है। दूसरा काम आप ये कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको जो फाइल है आपकी, ठीक है, मान लीजिए आपको कहीं पर भी वो आपकी फाइल व्हाट्सएप के ज़रिए आपने डाउनलोड की है, किसी ने आपको भेजी है, या फिर फाइल मैनेजर में है, या फिर आपने किसी से ली है, ठीक है, तो उस फाइल को जो है वहीं से एक्सट्रैक्ट करना है, ठीक है। मतलब आपको Zarchiver में नहीं जाना है। फॉर एग्जांपल जस्ट मैं आपको बताता हूँ, तो यहाँ पर हम जैसे आते हैं, ठीक है, फाइल मैनेजर में आ गए, यहाँ पर हमारे फाइल मैनेजर में मान लीजिए वो फाइल है, ठीक है। तो जस्ट एग्जांपल के तौर पर तो ये वाली फाइल है जिप वाली, ठीक है। तो इसके ऊपर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे, ठीक है, जैसे आप लॉन्ग प्रेस करते हैं यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे शेयर करना है आपको यहाँ पर, ठीक है, शेयर करते हैं हम इस फाइल को। तो जैसे हम इसे जो है शेयर वाले बटन पर दबाते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन मिलते हैं, जैसे ब्लूटूथ हो गई या फिर जीमेल, जो भी आपके फ़ोन में है। तो यहाँ पर आपको Zarchiver को सिलेक्ट करना है और Zarchiver को मतलब इस फाइल को यहाँ से Zarchiver में ट्रांसफ़र करना है या फिर वहाँ पर इसे एक्सट्रैक्ट करने की या फिर शेयर करने की कोशिश करनी है। बाकी फाइल को आप जो है एंड्रॉयड फोल्डर में यहाँ पर आएंगे और जो है Zarchiver में सारा प्रोसेस कीजिएगा कि यहाँ पर आपको जो है एंड्रॉयड में आपको इस जो है लगा देना है, ठीक है। एंड्रॉयड में आपको यहाँ पर एंड्रॉयड में आना है, डेटा में आना है और यही आपको पेस्ट कर देना है उस फाइल को, ठीक है। तो आपका काम हो जाएगा। बाकी आपकी फ़ाइल जो है उसे चेक कर लीजिए, सही तरीके की फ़ाइल है, एंड एक बार Zarchiver को जो है अपडेट करवा लीजिए। अगर आपका ये अपडेट नहीं है तो एक बार इसे आप अपडेट करवा लीजिएगा।